नश्कर लोस्तों, डेट है आज की 21 जून 2022 और स्वागत है आपका एटोयल डिस्केशन में तीन इश्यूज आज हम डिस्कस करेंगे सबसे पहले हिंदू का आंटिकल डिस्कस करेंगे सेक्शन, IPC सेक्शन 498-A के मिस्यूज से सम्मन दित दूसरे नबर पर आंटिकल डिस्कस करेंगे IT Act सेक्शन 66-A के बारे में सरकार पिछले दरवाजे से कोशिश कर रही है इस सेक्शन को वापस लाने के लिए ये सेक्शन सुप्रिंग कोट के दोरा स्ट्राइक डाउन कर दिया गया था 2015 में स्रेय सिंगल केस में तीसरा आंटिकल हम डिस्कस करेंगे इंडियन एक्सप्रेस का इंडिया नेपाल रिलेशन से सम्मंदी तो उसमें फोकस है हाईडरो पावर प्रोजेक्ट पर डिस्कसर हम स्टांट करें उससे पहले एक एक्जामपल इंटिक्रिटी का जो गवर्मेंट के एक ambitious project golden quadrilateral highway golden quadrilateral highway project में जो इंडिया की major cities है जैसे Delhi, Mumbai, Kolkata, Chennai इनको आपस में जोड़ा जाना था और एक quadrilateral बन रहा था इस परकार से इस project में इसलिए नाम है golden quadrilateral highway construction project तो इस project में एक nexus देखने को मिल रहा था वो officers जिनके उपर जिम्मेदारी थी project को कैसे implement किया जा रहा है उसको supervise करने की वो officers local contractors के साथ मिल के corruption कर रहे थे जिसको expose किया गया सतेंदर दूबे के द्वरा उसमें वाजबे की सरकार थी तो ना इन्होंने जब खत लिखा था ना PMO को तो उन्होंने खत में साफ तोर पर नीचे लिखा था कि ये जो letter है ना leak नहीं होना चाहिए मेरा नाम किसी भी कीमत पर leak नहीं होना चाहिए बट नजाने कैसे इनका नाम leak हो गया नाम leak हो गया तो बाद में इनका murder हो गया उससे में जब वाजबेई की सरकार थी 2003 में पार्लियमेंट में खूब हंगामा हुआ था जब इनकी इनको मार दिया गया था ना विपक्स ने खूब हंगामा किया था कि उस officer ने जब बोला था खत में secret letter था कि मेरा नाम ना लीग किया जाए मेडिया में कैसा उनका नाम लीग हुआ हलाकि PMO को खत मिला न तो उन्होंने विजलन से जांस करवाने की परिकिरिया स्टार्ट कर दी थी लेकिन इनका नाम लीग कर दिया नाम लीग कर दिया तो वाजबेई जी उसमें परधामंत्री थे पार्लियमेंट में उनको जवाब देना पड़ा था कि इस बच्चे की सादत मतलब काम आएगी करप्शन के खिलाफ हम लड़ाई लड़ेंगे ऐसा सब बहुत कुछ उसमें हुआ था तो एथिक्स में इनका एक्जांपल आप जरूर दीजेगा इन्होंने इंटिग्रिटी के लिए मतलब अपनी जान देदी जान इनकी ले ली गई बहुत बार देखो एथिक्स में ऐसे एक्जेम्पल होते हैं जो आज के ओफिसर से ना बहुत सारे वह ना अपना प्यार बोट करवाते हैं दिक्कत यह है प्यार मतलब पब्लिक रिलेशन ओफिसर रखते हैं अपना पर्सनल और अच्छे-ची खबरे देते हैं मीडिया को उन खबरों को मीडिया को देने का मकसद ही होता है कि ओफिसर अपनी खुद की इमेज चमकाना चाहता है वास्तव में उसने काम किया है नहीं किया है कुछ नहीं पता बस ओफिसर अपना खुद का पियारो रखता है वो मीडिया में अच्छे-ची निउस देता रहता है और ह जलिए अब discussion स्टार्ट करते हैं First important article IPC section 498A के misuse से समधित है आप GS paper second के इस topic से article को relate कर सकते हूं क्या context है देखो IPC section 498A है क्या wife को अगर दहेज के लिए परतारित किया जाता है husband के दवरा या फिर रिष्टेदारों के दवरा तो उस संदर में केस दर्ज होता है लेकिन देखो इस section की ना misuse की खबरे बहुत ज़्यादा आ रही है और judges भी इसको लेके चिंतित है तो इस misuse को रोकने के लिए अलाबाद हाई कोट ने कुछ guidelines जरी की अलाबाद हाई कोट ने देखो ये कहा जैसे ही पुलिस के पास दहेद से समदित केस सामने आता है ना तो पुलिस F.I.R. फाइल करती है लेकिन ऐसा नहीं कि F.I.R. फाइल करते ही तुरंत जिनके खिलाफ सिकायत दी गई है उनको पुलिस अरेश्ट कर ले नहीं F.I.R. रजिस्टर करने के बाद पुलिस जो है वो उस केस को सौप दे एक फैमिली वेलफेर कमेटी को दो महिने तक वो फैमिली वेलफेर कमेटी जो है इस केस को हैंडल करेगी और हस्बंड और वाइफ के बीच मिडियेशन करवाने की कोशिस करेगी तो ये दो महिने का जो कूलिंग ओफ पीरिड है जैसे ही पुलिस ने F.I.R. रजिस्टर की केस जाएगा फैमिली वेलफेर कमेटी के पास में दो महिने तक कोशिस करेगी ये कमेटी हस्बंड और वाइफ के बीच मिडियेशन का इसी बीच अब आपके दिमाग में आया होगा दो महिने तक चलब माल लिया फैमिली वेलफेर कमेटी काम करती रहेगी तो पुलिस क्या करेगी तो इन दो मंस में पुलिस जो है वो पेरिफरल इन्वेस्टिकेशन करती रहेगी peripheral investigation जैसे कुछ अगर evidence इकठा करना है तो evidence इकठा कर लिया अगर witness की statements को record करना है तो witness की statement को record कर दिया injury समंदित report को collect करना है तो injury समंदित report collect कर ली यानि ये सारी चीजें meanwhile इन दो महिने में police collect करती रहेगी तो ये important judgment है अलाबाद high court का अब देखो writer ये कहते हैं इसी परकार का judgment न Supreme Court ने भी दिया था कब 2018 में उस case का नाम था Social Action Forum for Manav Adikar versus Union of India इसमें भी Supreme Court ने कहा था कि इसी परकार से एक committee का गठन किया जाए और वो committee एक महिने तक काम करेगी फरक इतना है अलाबाद high court ने उस committee को दो महिने का time दिया है और Supreme Court ने इस committee को एक महिने का time दिया था committee के composition में भी difference है अलाबाद high court ने कहा है इस family welfare committee में कोई जवान mediator है advocate है या फिर senior law student है इनको भी सामिल किया जाए primary काम इस family welfare committee का यही होगा husband और wife के बीच में matrimonial settlement करवाना यानि dispute को resolve करवाना अब देखो यहाँ पर एक important point आता है Supreme Court ने रजेश सर्मा supra case में ये directions दी थी कि देखो वो दहेज के cases जिस्ट में कोई tangible physical injury involved है मतलब wife की body पर कोई चोट का निसान है तो उन cases में हमारी जो ये guidelines है न कि एक महिने तक case को भेज़ा जाए committee के पास तो वो guidelines उन cases में applicable नहीं होंगी दहेज के जिसमें wife की body के उपर tangible physical injuries के निसान है मतलब चोट के निसान है लेकिन अलाबाद high court ने जो एक guidelines जारी की ना अलाबाद high court ने कहा even वो cases जिसमें section 307 involved है या फिर वो cases जिसमें maximum 10 साल की सजा हो सकती है तो उन में भी हमारी guidelines जो है applicable होंगी यानि दो महिने के लिए committee के पास case जाएगा ही तो राइटर के अनुसार अलाबाद high court की guidelines गरत हैं क्योंकि देखो अगर मान लीजिए wife की जो हड़ी है factor हो जाती है चोट की वज़े से आँख में permanent injury हो जाती है या फिर कान में injury हो जाती है तब भी अलाबाद high court की जो guidelines है applicable होंगी यानि police जो है arrest नहीं करसकेगी दो महिने तक family welfare committee जो है case संभालेगी Supreme Court ने तो हलाँखी कह दिया था CRPC में यानि code of criminal procedure में जो provisions है न वो लागू होंगे मतलब case committee के पास जाएगा एक महिने तक इसका मतलब यह नहीं कि police के उपर ban है कि police ROP को arrest नहीं कर सकती समझ गे यानि CRPC का जो procedure है न वो किसी परकार से परभावित नहीं होगा Supreme Court ने ये कहा था लेकिन अलाबाद High Court ने तो साफ कह दिया है कि दो महिने तक police arrest ही नहीं करेगी जब तक case होगा family welfare committee के पास में तो writer कहते हैं question raise करते हैं अलाबाद High Court का जो judgment है क्या court ने अपनी jurisdiction में रह के ये judgment दिया है क्योंकि देखो CRPC के जो provisions है न वो कानून के तहद बने हुए हैं उसमें सब कुछ clarify है कब arrest किया जा सकता है आरोपी को कब arrest नहीं किया जा सकता तो freshly interpret किया गया है court के द्वारा own provisions को जबकि कानून बनाना तो legislature का का काम है ना कि court का अब एक argument कुछ experts देंगे विशाखा वर्से स्टेट ओफ रजस्तान 1997 में Supreme Court ने guidelines दी थी देखो Supreme Court ने जो guidelines दी थी ना तो उस समय कोई कानून था नहीं workplaces पे महिलाओं के sexual harassment को रोकने के लिए लेकिन अलाबाद High Court ने जो कुछ अब किया है ना वो एक परकार से कानून बनाने के समान है already कानून था CRPC में provisions है उनको freshly interpret किया है अलाबाद High Court ने यानि अपनी jurisdiction से बाहर जाके काम किया है देखो ये बात सच है IPC section 498A के यनि दहेज के बहुत जूटे cases सामने आते हैं मिस्यूज होता है ये बात किसी से छुपी नहीं है लेकिन इन इस मिस्यूज को कम करने के लिए क्या किया जा सकता है कम से कम 498A को डालूट नहीं किया जा सकता ऐसा राइटर बोलते हैं किया ये जा सकता है 2014 की Supreme Court की जो directions है कौन से case में Arnees Kumar Vs State of Bihar case में 2014 का है case में इस case में न Supreme Court ने साफ तोर पर पुलिस को कहा था देखो जो accused person है न धहेज केस में उसके खिलाफ अगर credible material है न मतलब विश्वास किया जाने वाला evidence है या फिर लगता है पुलिस को कि आरोपी को गिरिफतार करना चाहिए लगता है का मतलब ऐसा नहीं कि अंतरात्मा की आवाज नहीं reasoning हो proper logic हो arrest करने का तब ही arrest किया जाए आरोपी को otherwise नहीं इसके साथ साथ जो investigating officers है न उनको rigorous training provide की जाए इसके साथ साथ जो wrongdoors है यानि जो officers गलत धंग से arrest करते हैं उनको departmentally punish किया जाए ताकि एक department में deterrence create हो और जो investigating officers हैं वो सही धंग से जांज करें और किसी निर्दोस को गिरफतार ना करें दूसरी चीज जो legislature है for example state assembly वो ना section 498 A IPC को billable बना सकते हैं अभी ये non-billable है इसके साथ साथ legislature section 498 A IPC को compoundable भी बना सकते हैं compoundable का क्या मतलब होता है देखो compoundable offense वो offense होते हैं जिसमें दोनों parties जो dispute में involved है ना वो बिना court की permission के सहमती कर सकती है settlement कर सकती है मैं आपको example देता हूँ जो rape के cases होते हैं वो non compoundable होते हैं इन cases में जो सिकायत करता है और जिन पर आरोप हैं दोनों court की permission के बिना आपस में settlement नहीं कर सकते हैं ऐसे cases जो society के against crime होते हैं तो वो cases होते हैं non compoundable यानि उन cases में दोनों parties को सहमती करने के लिए settlement करने के लिए court की permission लेनी पड़ती है तो ये एक suggestion है कि legislature IPC section 4 98 A को valuable बना दे और compoundable बना दे next mediation bill 2021 अभी pending है ये एक बार आ गया तो फिर civil route के माध्यम से भी जाज़ाज़ जादा matrimonial disputes को soul किया जांसकेगा और जूटे cases जो हैं वो कम सामने आएंगे लेकिन देखो जब तक law में amendment नहीं हो जाता तब तक IPC section 498 A का dilution नहीं होना चाहिए क्योंकि अगर कोई भी high court अपनी jurisdiction से बाहर जाके verdict देती है order pass करती है तो कल को Supreme Court उस order को struck down कर सकती है ऐसा writer का मानना है तो ये पूरा article हमने discuss किया चलते हैं आगे इसके बाद next article IT Act 66 A से समदित हैं आप GS paper second के इस topic से article को relate कर सकते हूं देखो IT Act 66 A 2015 में Supreme Court ने इसे strike down कर दिया था था क्या ये act इसमें न वो person जो online किसी दूसरे person को offensive message भेजता था जैसे गाली गलोच वाले message या फिर कोई person दूसरे person को ऐसी information भेजता जो false हो जूटी हो जान बुझके वो person दूसरे person को information भेज रहा है ताकि दूसरे person को खत्रे में डाला जासके उसके insult की जासके उसको धमकाया जासके तो इन सब cases में न punishment का प्रावधान था इस IT Act 66 A में बढ़ दिक्कत क्या थी local authorities यानि police काफी misuse कर रही थी इस act का और police कई बार तो political leaders का कहने पर काम करती है न तो अनेको लोगों को गिरिफ्तार किया गया इस 66 A में finally 2015 में स्रिया single case में Supreme Court ने इस section 66 A को strike down कर दिया ये कहते हुए कि ये freedom of speech and expression के against है आप देखो हरानी वाली बात ये है Supreme Court ने इसे 2015 में strike down कर दिया लेकिन local level पर जो police officers है उनको पता ही नहीं है तो आप अंदाजर लगा सकते हो हमरे देश में local level पर किस परकार से police officers अपने आपको update करते हैं मतलब बार बार Supreme Court के strike down करने के बावजूद बार बार इसी act के अंदर cases register होते रहे फिर final 2019 में Supreme Court ने बोला कि भाया क्या कर रहे हो तुम लोग DGP को आदेश दिया विभिन राज्यों के कि आरे तुम local level पर police officer को बताते क्यों नहीं instructions क्यों नहीं देते कि ये act जो अब हट चुका है ना case दर्ज कीजिए इस act के अंतरगत तो अब जाके मतलब बहुत कम cases सामने आ रही है IT act 66A के मतलब आपको हरानी नहीं हुई कोई कानून है यह नहीं कानून हट चुका है फिर भी उस हटे हुए कानून के तहत cases दर्ज हो रहे हैं और उससे भी जादा चलो मान लिया पुलिस वालों को नहीं पता इवन लोकल लेवल पर जो magistrate है वो भी गिरफतार होने के बाद judicial custody दे देते है और उपी की मतलब जो judicial magistrate होते है उनसे तो यह उमीद की जाती है कि सुपरिंग कोर्ट का judgment 2015 का उन्हें सुना हो सभी UPSAS parents को पता होता है कि यह act पहले हुआ करता था आज कल नहीं है खर आज का जो इशू है वो यह है हाल हीमिना एक international conference आउजित हुई UN के द्वारा आउजित की गई थी कि एक international treaty आनी चाहिए cyber crime से लड़ने के लिए और इस international treaty पर जब negotiation चल रही थी न तो इंडिया ने भी अपना एक suggestion रखा इंडिया ने बोला offensive messages को criminalize कर दिया जाए तो writer कहते हैं अरे भाईया section 66A Supreme Court ने strike down कर दिया central government फिर से इसे पिछले दरवाजे से लाने की कोशिस कर रही है इसलिए उन्होंने UN में जब negotiation चल रही थी ये suggestion दे दिया कि offensive messages को फिर से criminalize कर दिया जाए पहले 2015 से पहले जो IT Act 66A में हुआ करता था था न वही provision इंडिया की तरफ से suggest किया गया UN को तो writer कहते हैं देखो पहली तो बात इंडिया ने सिरफ अपना suggestion रखा है इंडिया की बात को मान लिया जाएगा कोई surety नहीं है UK और दूसरे जो develop countries है उन्होंने इंडिया के इस suggestion का विरोध किया है उनका कहना है इंडिया का ये suggestion freedom of speech and expression के against है तो इसे ना माना जाए और मान लिजिए इंडिया की बात को मान भी लिया गया यानि इंटरनेशनल ट्रीटी जो आएगी cybercrime से लड़ने के लिए उसमें offensive messages को जब तक domestically parliament कोई कानून नहीं बनाएगी तो automatic international law हमरदेश में लागू नहीं होने लगेगा इंडिया में dual system है मतलब ऐसा नहीं कि international कानून जो है वो अपने आप से ही automatic इंडिया में लागू होंगे नहीं कानून तो वही लागू होगा जो parliament से पास होगा इसके बाद राइक्टर बोलते हैं वैसे तो देखो Supreme Court ने समय समय पर अपनी judgments देते वक्त International Laws को accommodate किया है जैसे विशाखा वर्सेश टेट ओव राजस्तान 1997 के case में National Legal Services Authority वर्सेज Union of India 2014 के case में K.S.Puttaswami वर्सेज Union of India 2018 के case में तो international treaty अगर बन जाती है न साइबर क्राइम के उपर और उसमें offensive messages को criminalize किया जाता है तो Supreme Court उसको भी accommodate करेगी इसकी कोई guarantee नहीं है क्योंकि इन सब cases में Supreme Court ने जब International Laws को accommodate किया था ना International Laws के according अपना verdict दिया था तो उस समय देखो इन सब issues पर कोई domestic कानून था नहीं लेकिन अब तो Supreme Court की खुद की judgment है 2015 के स्रिय सिंगल केस की तो Supreme Court उस judgment को ignore करके International Law को accommodate करेगा इसके संभावना बहुत कम है पालियमेंट ऐसा कर सकती है क्योंकि अगर आपने लक्षमिकान पड़ी हो मतलब आप बिगनर हो तो अलग बात है तरवाइस लक्षमिकान तो आप सबने पड़ी लियोगी अभी तक तो हमारे देश के सविधान के Article 253 में ये दिया गया है कि पालियमेंट न International Treaties और Agreements को Implement करने के लिए देश में कोई भी कानून बना सकती है तो अगर International Agreement on Combating Cyber Crimes में Offensive Messages को Criminalize किया दाता है न तो उसके बाद Central Government उस Agreement को Implement करने के लिए कानून बना सकती है यानि इंडिया में भी Offensive Messages फिट से Criminalize हो सकते हैं जैसा IT Act Section 66A में था बट देखो राइटर बोलते है Basic Parliament कानून बना दे कानून तो पहले भी था 2015 से पहले लेकिन Supreme Court ने जिन Logics के अधार पर जिन Arguments के अधार पर IT Act Section 66A को Nullify किया था वो Arguments तो आज भी मुझूद है न तो Parliament अगर कानून बना भी देती है तो Supreme Court उन Arguments के बेस पे फिर से Parliament के द्वरा बनाय गए कानून को Nullify कर सकती है इसलिए अगर International Agreement में Provision हो भी गया Offenses, Messages को Criminalize करने का तो देश में कानून आएगा इस बात की कोई गरंटी नहीं है क्योंकि बहुत सी ऐसी Nitty Gritties है जो हमने इस Article में डिसकस की है चलते हैं आगे इसके बाद Next जो Article है वो India and Nepal Relations से समदित है फोकस है Hydro Electric Projects पर आप GS Paper 2 से इस Article को Relate कर सकते हो Context देखो ये है निपाल में जो West City Hydro Power Project है न अब इसको Takeover किया जाएगा इंडिया की NHPC के द्वरा NHPC मतलब National Hydro Power Corporation इस से पहले इस Hydro Power Project का जो Engagement था न वो चाइना की एक कंपनी के साथ में था तो ये एक अच्छी चीज है देखो West City Dam जो है ये एक प्रपोष्ट 750 MW का Hydro Electric Dam है कौन सी रिवर के उपर? सेती रिवर के उपर ये है सेती रिवर और ये है करनाली रिवर Particularly देखो ये Storage Dam है पानी श्टोर किया जाता है ताकि बड़ी मात्रा में Electricity को जनरेट किया जांसके सोचा ये गया है कि जब ये प्रोजेक्ट काम करने लगेगा अपनी फूल कैपैस्टी में तो ना सिरफ इस प्रोजेक्ट से Electricity एक्सपोर्ट होगी इंडिया को बलकी निपाल को भी 31.9% Free Electricity मिलेगी और जो लोकल्स परभावित हो रहे हैं इस प्रोजेक्ट की वज़े से उन्हें 10 मिलियन निपाली रुपीज प्लस में 30 यूनिट्स ओफ Free Electricity मिलेगी हर महिने वैसे एक कोशिंग ये भी रेज होता कि चाइना जो है आखिरकार इस प्रोजेक्ट से बाहर क्यूं हो गया मतलब चाइना की कम्पणी इस प्रोजेक्ट से बाहर क्यूं आ गई चाइना की कम्पणी का देखो ये कहना था ये जो प्रोजेक्ट है ना financially unwiable है मतलब cost ज़्यादा आएगी जितना खर्चा आएगा ना इस project को complete करने में उतना recovery नहीं हो पाएगी इतना rehabilitation के लिए पैसा देना है जो लोग displaced होंगे उसके बाद free electricity भी देनी है नेपाल को तो ना सब कुछ कांट के जितना खर्चा हमारा आएगा ना वो पूरा नहीं हो पाएगा यानि फाइदा कम है लागत ज्यादा है बट अब देखो नेपाल के पधामंत्री सेर बहादुर देवबा ने यह declare किया है चुकि नेपाल की power market जो है वो इंडिया है नेपाल अपनी इलेक्टिश से इंडिया को बेचता है और नेपाल की यह policy है कि नेपाल चाइना के द्वारा executed प्रोजेक्ट से power purchase नहीं कर सकता इसलिए यह प्रोजेक्ट हम इंडिया को दे रहे है चिदी सी बात है सेर बहादूर देवबा जो नेपाल की प्राइमिनिस्टर है उनका जो inclination है वो इंडिया की तरफ ज़्यादा है पहले जो परधामंत्री थे के पियस ओली उनका जुकाव चाइना की तरफ ज़्यादा था देखो नेपाल के पास ना हाड्रो पावर को जनरेट करने का बहुत जबरदस्थ potential है 6000 छोड़ी मड़ी reverse है वहाँ पे potential है total 83,000 मेगावाट electricity को जनरेट करने का बावजुद इसके नेपाल में देखो power की shortage काफी ज़्यादा है क्योंकि नेपाल सिरफ 900 मेगावाट electricity जनरेट करता है potential वैसे मतलब capacity वैसे अभी जनरेट करने की 2000 मेगावाट है potential तो बहुत ज़्यादा है 83,000 मेगावाट capacity 2000 मेगावाट की है और उससे भी कम electricity फिलाल नेपाल के द्वारा खुद से जनरेट की जाती है नेपाल हलाकि अब इंडिया को आज कि समय में 364 मेगावाट जो power ह है ना वो export कर रहा है लेकिन पिछले कुछ सालों तक तो लगातार नेपाल इंडिया से electricity purchase कर रहा था देखो कुछ ना एनिस्चिता है इंडिया नेपाल electricity relations में नेपाल का ये कहना है इंडिया दावे तो बड़े-बड़े कर देता है कि हम ये project बनाएंगे लेकिन implementation इंडिया का काफी slow है एक्जामपल के तोर पर महाकाली treaty sign हुई थी 1996 में इस treaty के बाद में यहां पर project established होना था उस project की साइथा से 6480 मेगावाइट electricity को जनरेट करना था लेकिन इंडिया अभी तक इस project के detailed project report लेकर नहीं आया है सामने इवन multinational GMR जो company है ये भी अपर करनाली project को लेके आगे नहीं बढ़ सकी है हालागी कुछ ऐसे projects है जिनको लेके काफी तेजी से progress हो रही है इसको ना इंडिया की सतलूज विद्यूत निगम के द्वारा implement किया जा रहा है बूट scheme के तहट बूट scheme में क्या होता है आप build करो यह जो इंडिया की सतलूज विद्यूत निगम है ये build कर रही है बिल्ड करो कुछ समय के लिए अपने पास रखो और उसके बाद operate करो फिर ट्रांसफर कर दो यह होता है बूट का मतलब foundation रखी गई थी इस project की 2018 में और project complete होगा 2023 में इसके लाव नेपाल इंडिया को एक और project देने के बारे में सोच रहा है 695 मेगावाट का अरून 4 project यह भी उसी company को दिया जाएगा जो अभी अरून 3rd build कर रही है यही सत्रूज विजुत निगम इसके बाद writer कहते हैं देखो डिक्रित पते क्या है अभी फिलाल इंडिया नेपाल के जो relations है न हो फोकस करते हैं सिरफ power sector पर लेकिन देखो जब कोई एक project बनता है न रिवर के ऊपर तो वो multi-purpose project होना चाहिए ख्याल रखना चाहिए लास्ट में conclude करते हुए writer कहते हैं अभी जो प्रैमिनिस्टर है नेपाल के शेर बहादूर देवबा वो इंडिया के साथ काफी अच्छे relations maintain कर रहे हैं तो ये जो west city project NHPC को मिला है complete किया जाएगा इनके द्वरा तो ये project अच्छे से complete होगा न तो करत कर हम ने डिसकस किया इंडिया नेपाल रिलेशन्स से सम्मंदित